गुद मॉर्निंग फ्रेंड सावर यू आइधिंग को लार फाइन आपके जो एमर्स है उसकी क्योंकि ज्वाइनिंग नहीं आपा रही है तो बहुत सारे बच्चों के यही कमेंट आए हुए थे कि मैं फाइनिली ज्वाइनिंग कब तक होगी क्योंकि बार बार जो है यह सु ताकि एमर्स की भरती कंप्लीट हो तो इस वीडियो में इन सब चीजों सब कोशिशन को जाने की कोशिश करेंगे और देखो जितना पोसीबल हो पाता है आपकी जो डाउट है उनको क्लियर करने की कोशिश करते हैं लेकिन अगर फिर भी कोई रह जाता है तो आप कमेंट से में यह है कि हर एक बच्चा आता है जिस चीज के बारे में नोलेज होती है कोई भी अपने आप में परफेक्ट नहीं होता जो हमसे नोलेज में पाती है वो हम आपके पास शेयर करती है और कमेंट में जो बच्चा जाता है पढ़ता है उसको उस चीज के बारे में नोलेज ह ही नहीं क्योंकि इसके उपर जो हमारी टीजीटी पीजीटी होस्टल वार्डन है उन पर कोई भी फैक्ट नहीं पढ़ने वाला है ठीक है इस चीज़ को ज़रू ध्यान में रखेगा और जो बच्चे कई सारे कमेंट यह आते हैं कि मैं ऐसा लग रहा है कहीं भरती कैंसल ना ह भरती कैंसल तो नहीं होगी ठीक है complete होगी 100% complete होगी यह है थोड़ा time लग रहा है भई time लग रहा है तो सभी के मन में बहुत सारे doubt बहुत सारे questions जो है लगातार आते रहते हैं और जब तक school allotment नहीं हो जाता तो इस type के questions जो है mind में आते ही रहेंगे ठीक है लेकिन यह कभी भी मत सोचीगा कि भरती कैंसल हो जाएगी ठीक है भरती कैंसल नहीं होगी हाँ जब ही कोई case करेगा बंदा देखो हमें right है आपको right मिला हुआ है अगर आपको कहीं पर भी fault नजराता है तो case करने का आपके पास right है तो case करते रहेंगे बच्चे जिस चीज को डर किसको होता है जिसने किसी कहीं पर गलती की हो जिसका कहीं पर कुछ रोम हुआ है कि कहीं मैं यहां पर first न जाओं कहीं मैं यहां पर मेरा यह चीज पता न चल जाए ठीक है तो उस चीजों को डर रहता है तो case अगर करते हैं तो उसका हमारी भरती पर कोई effect नहीं होता effect सिर्फ उसको जहां तक पता है भी प्रिंसिपल की भरती पर ये case किया गया है वो handicapped category वगरे का कुछ matter है तो हमारी भरती पर उसका कोई effect नहीं होगा और प्रिंसिपल की भरती पर कोई effect नहीं होगा सिर्फ ये है कि भी थोड़ा सा time जो है वो बढ़ सकता है और वो N.E.S.T. की tension है ये MRS committee की tension है वो हमारी tension नहीं है ठीक है ये है कि भी देखो जितना जदा time period लग रहा है उतनी सभी के mind में ये query चल ही रही है कि मैं पहले अप्रेल में बोल रहे थे कि अप्रेल के first week में हो जाएगी फिर mid में बोलने लगे और फिल जाके जून में कहने लगे और अब जो है case लगातार हो रहे हैं तो अब ये कह रहे हैं कि जुलाई में और एक दो ये भी सुनने को आया है कि भी अगस्त में हो जाएंगे ठीक है तो भरती तो जरूर होके रहेगी लेकिन ये है कि भी time थोड़ा सा लगेगा नहीं vacancy भी आएंगी जब आप ये देखो आपके mind में अगर ये question आता तो आप ये सोच के देखो इतनी सारी vacant post है अगर इनको cancel कर दिया मान लो एक परसेंट अगर इनको cancel कर दिया कितना ज़्यादा नुकसान होता है गोर्मेंट को भी एक्जाम भी conduct करवाने होते हैं चपवाने भी होते हैं ऐसा तो है नहीं कि जिन बचों ने form fill कर दिया उनसे दोबारा चार्जिस लेंगे जी नहीं वो खर्चा तो लग चुक ज़्यादा टाइम लग रहा है क्योंकि देखो हर एक चीज़ का प्रोसेस होता है और उस प्रोसेस को फोलो करना होता है हर एक ये नहीं अब जैसे बिहार में बरती हुई थी अब वहां पर बच्चों को निकाला जा रहा है तो उससे अच्छा है कि टाइम ज़्यादर लिय जाए लेकिन बरती एक अच्छे तरीके से की जाए ताकि बाद में कोई प्रोप्लम ना है बाद में अगर किसी कैंडेट को सिलेक्ट होने के बाद अगर उसको कई सालों के बाद निकला जाता है तो उस तकलीव से वो कभी भी बाहर नहीं निकल सकता ठीक है तो ये अपने म पड़ी वो इसलिए क्योंकि बहुत सारे क्वैरी आ रही थी बच्चों की यही कि में बहुत चरण डर लग रहा है, कहीं बर्ती कैंसल हो जाए, कहीं यह हो जाए, भर्ती कब हो पाएगी, ठीक है, तो देखो उमीद अभी भी जून की है, कि जून में हो जाए, लेकिन वही है बही अब क्या कह सकते हैं जब तक official notification नहीं आ जाता क्योंकि हर एक बात यही है कि कोई भी जाता है जैसे अब कई सारे candidates गए थे जिनका dv था किसी को जून में कहा गया किसी को यह कहा गया कि भी जुलाई में होगी एक दो बच्चों ने यह बताया कि मैं यह कह रहे है कि अगस process चल रहा है उस way में तो ऐसा लग रहा है कि अगस तक जाएगी ठीक है तो ऐसा जब भी government चाहेगी कि इस process को fast किया जाए तो रातों की रात भरती आपने देखी भी होंगी होते हुए सारा काम कितना fast होता है अगर government चाहती है उस भरती को जल से जल complete करना और अगर चाहती है कि भीस में time लगना चाहिए तो आपको पता ही है कि कितनी सारी list इतनी list का भी किसी भरती में आपने देखी थी कितनी बार candidates को मुका दिया जा रहा है बार बार उन candidates को बुलाया जा रहा है सिर्फ और सिर्फ किस लिए इसी लिए ताकि जो seats vacant रहेगी हों को किसी ना किसी तरह फिल किया जा सके ठीक है तो घबराने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है बिल्कुल 100% भरती complete होके रहेगी रद नहीं होगी इस बात को अपने दिमाग से निकाल दीजिए और जो ये case है इनका हमारी भरती पर कोई effect नहीं पढ़ने वाला है और उसके साथ new vacancy भई देखो new vac vacancy का तो ऐसा है ये भरती complete होने के बाद ही पता चलेगा भी new vacancy कब आएंगी लेकिन यही है कि ये भरती complete होने के बाद 3-4 महिनी लग जाएंगे आपकी new vacancy आने की ठीक है क्यों क्योंकि notification वगएरा भी तियार करना होता ही देखना होता है कि भी कितने क्या track and post रही है कहां प final selection हो जाएगा उसके बाद waiting list जरूर आएगी 100% sure आएगी तो जिन बच्चों का एक दो दो नम बरसी रह रहा है वह उनके chance है एक साल तक आपके जो candidates है अगर कोई candidates जवाई नहीं करता है या फिर एक candidates का ऐसा भी हुआ है जिनका दो दो post पे इकठा selection हुआ है तो एक बरसर ए जैसे कई ओने TGT PGT दोनों के लिए apply किया था तो एक post पर एक ही person apply कर पाएगा तो जो vacant seat रहेगी उसमें waiting list वालों को बही chance है कि waiting list वालों का वहाँ पे selection हो सकता है ठीक है तो waiting list वालों की hope है लेकिन यही है कि भी आपका जो DSSP का exam है NVS का है उनकी आप तयारी साथ साथ करत है कि भी अपनी तयारी मत छोड़िएगा कहीं आप इस बरों से बैठे रहों कि waiting list में नाम आएगा और फिर आप का यहां भी selection नहीं होता है और वहां पर भी रह जाता तो बढ़ाई कभी भी आपकी waste नहीं जाती है हमेशा वो कहीं ना कहीं आपकी काम ही आती है आपकी knowledge increase हो है और हाँ यह sure है भी बरती रद नहीं हो की last फिर कहरीं waiting list जरूर आएगी 10% candidates की तो आनी ही है और अगर seats ज्यादा रह जाती है तो भी कुछ कहनी सकते फिर ज्यादा भड़ भी सकती है ठीक है क्योंकि कोशिश यहीं की जाएगी कि vacant post को पूरी की पूरी फिल किया जाए और एक साल तक waiting list वालो candidates का selection के chance रहती है ठीक है आज आज आपके जो doubt है वो clear हो गए होंगे बार बार जो आपके mind में query आ रही थी वो sort out हो गई होगी तो घबराना बिल्कुल भी नहीं है motivation के साथ लगातार आपके जो काम रुके हुई है आप तब तक उनको कर लीजिए का जल् पर नहीं पढ़ने वाला है at last फिर यहीं कह रहे है so thank you so much वीडियो अच्छी लगी तो like कीजिए चैनल को subscribe कीजिए और अगर आपके कोई भी doubt है तो comment कीजिए thank you